ये ऑल इंडिया रेडियो की Urdu Service है। समीन, आज क़ल्ब का आलमी दिन है और हिफ्ज़ान सेहत प्रोग्राम के तहत आज हम आपको सुनवा रहे हैं डॉक्टर अजय कुमार शर्मा के साथ ये गुफ्तगू।
हिफ्ज़ान सेहत। ये प्रोग्राम लेकर आपका मेज़बान नईम हाजिर खिदमत है। आप सभी सामीन को मेरा पुरखुलूस आदाब। दोस्तों, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे आज के दौर में बढ़ती हुई दिल की मुख्तलिफ़ बीमारियाँ इस हवाले से, और इस मौजू के हवाले से बातचीत करने के लिए आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल नई दिल्ली के senior cardiologist doctor Ajay Sharma. और डॉक्टर अजय, आपका खैर मकदम है हमारे प्रोग्राम में।
शुक्रिया।
आज के दौर में ये देखा जाता है डॉक्टर साहब कि दिल की बीमारियां बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी हैं और इसके साथ साथ एक और बात जो देखी जा रही है वो ये है कि कम उम्र के लोगों को भी दिल की बीमारियां हो रही हैं।
जी। जी।
तो यानी दो सवाल आपसे जुड़ गए, किस वजह से ऐसा हो रहा है?
जी। इसके बहुत सारे रीज़न्स हैं और सबसे इम्पोर्टेंट है कि जो रिस्क फैक्टर्स हैं, वो वजहें जिनसे जोखिम बढ़ जाता है हार्ट अटैक का, वो जैसे जैसे प्रोग्रेस हो रही है, वेस्टर्नाइजेशन हो रही है, वो बढ़ते जा रहे हैं।
जी। हम्म।
जैसे डायबिटीज़ का रिस्क बढ़ता जा रहा है, डायबिटीज़ की बीमारी बढ़ती जा रही है।
जी।
जैसे ही डायबिटीज़ होती है तो हार्ट अटैक का और हार्ट की बीमारियों का रिस्क चार गुना बढ़ जाता है। और वैसे ही हाई ब्लड प्रेशर और मोटापा और फिज़िकल इनएक्टिविटी, लोग बैठे बैठे सारा काम दिन में कर लेते हैं और चलते फिरते नहीं हैं बिल्कुल भी, और स्मोकिंग का बढ़ना और तंबाकू का यूज़, अल्कोहल और साथ में improper diet, fast fast food, cold drinks और साथ में मेंटल टेंशन का बढ़ना।
जी। जी। अल्कोहल, जी। जी।
जो जो आजकल की भाग दौड़ की ज़िंदगी है उसमें इतनी मेंटल टेंशन है कि उससे भी हार्ट अटैक का रिस्क बहुत बढ़ जाता है। और अगर किसी की फैमिली में ऑलरेडी हार्ट अटैक की बीमारी है तो उसको हार्ट अटैक की बीमारी होने का रिस्क काफ़ी बढ़ जाता है।
हम्म। बढ़ जाता है। तो कहने का मकसद डॉक्टर अजय शर्मा आपका ये है कि जो हमारा तर्ज ज़िंदगी है वो बहुत बदला है आज के दौर में, और इसी वजह से दिल की जो बीमारियां हैं उनमें भी इजाफा हो रहा है।
जी, जी। जी।
और ख़ासकर कम उम्र के लोगों में भी अब ये देखने को मिलता है, इस तरह की बीमारियां देखने में आती हैं।
जी।
तो इसकी वजह यही कि हमने अपनी ज़िंदगी का जो तर्ज अमल है, रूटीन है, वो बिल्कुल चेंज कर दिया है, बहुत बदल गया है।
जी, हमारा हमारा लाइफस्टाइल बहुत ही गलत हो गया है, बहुत बदल गया है।
जी। और उसको सही राह पर लाने की ज़रूरत है। हार्ट अटैक के बारे में यूँ तो आम तौर पे सुनते हैं, लेकिन ये दरअसल होता क्या है हार्ट अटैक और इससे कैसे बचा जा सकता है?
देखिए, हमारा जो दिल है वो एक ऐसा ऑर्गन है जिसको कि हमेशा धड़कना होता है और उसको रेस्ट नहीं मिलती है। अगर वो धड़कना बंद कर दे तो हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है।
जी। ज़िंदगी रुक जाती है।
तो इसलिए उसको ब्लड सप्लाई करने के लिए, ताकि वो धड़कता रहे।
जी।
तीन नसें हैं जो कि उसको ब्लड सप्लाई करती है, जिससे कि हार्ट को धड़कने के लिए ग्लूकोज और ऑक्सीजन मिलती है।
जी। जी, आर्टरीज़ जो हैं।
हाँ, तीन आर्टरीज़ हैं, उनको कॉर्नरी आर्टरीज़ कहते हैं।
जी।
तो तीन में से किसी एक में भी अगर कोई ब्लॉकेज आ जाए और ब्लॉकेज आने के बाद में फिर उसमें कोई क्लॉट बन जाए जिससे खून का रुकना बिल्कुल बंद, खून का दौरा बिल्कुल बंद हो जाए, तो वो हार्ट का एरिया जिसको वो सप्लाई करती है वो हार्ट का एरिया डैमेज हो जाता है और इसी को हार्ट अटैक कहते हैं।
हम्म। जी। जी। जी।
तो जैसे ही ऐसा कभी होता है, कोई हार्ट की नस बंद हो जाती है किसी भी रीज़न से, तो एकदम से चेस्ट पेन महसूस होती है सेंट्रल पार्ट में, चेस्ट के बीच वाले हिस्से में, और बाईं ओर भी हो सकती है और और बीच वाले हिस्से में होती है।
हम्म। जी। जी।
या तो चेस्ट पेन होगी या फिर दबाव महसूस होगा, और साथ में ये पेन जो है ये बाईं बाजू में या कभी-कभी दाएं बाजू में रेफ़र कर सकता है, पेट के ऊपर के हिस्से में भी फील हो सकता है, और साथ में गले में या नीचे वाले जबड़े में भी महसूस हो सकता है।
हम्म। रेफर कर सकता है। हम्म।
और
अच्छा, कई बार डॉक्टर साहब मैं माज़रत चाहूँगा आपको रोक रहा हूँ, क्योंकि यहाँ ऐसा होता है कई बार कन्फ्यूजन होता है, किसी को गैस की परेशानी है या गैस्ट्राइटिस है तो उसमें भी एक तरह से पेट का जो दर्द होता है वो भी अपर एब्डोमेन में होता है, ऊपर हिस्से में होता है पेट के, तो क्या उसमें कई बार मिसलीड भी हो जाता है?
जी। हाँ जी, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। इसी कारण से कई सारे हार्ट अटैक मिस हो जाते हैं और ठीक ट्रीटमेंट नहीं हो पाता। तो जब भी इस तरह के सिम्टम हो जिसमें खासकर साथ में घबराहट हो, पसीना आए या साथ में चक्कर आए इन सिम्टम्स के साथ में, या उल्टी आए, नौजिया हो, तो ऐसे में हमेशा हमें एकदम से किसी हॉस्पिटल में या क्लिनिक में जाके ईसीजी करवाना चाहिए और डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए।
जी। हम्म। जी।
और ईसीजी करने के बाद में ज़्यादातर पता चल जाता है कि हार्ट अटैक है या नहीं। और अगर हार्ट अटैक है तो आ, कहते हैं कि time is muscle, time is heart muscle.
जी।
हमें बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना है, जितनी जल्दी हो जाए उतनी जल्दी ट्रीटमेंट शुरू करना है। तो सबसे जल्दी क्या कर सकते हैं, एक तो अगर एस्प्रिन या डिस्प्रिन की गोली घर में है तो पेशेंट को चबाकर खानी चाहिए।
हम्म। जी।
और साथ में अगर ईसीजी में हार्ट अटैक आया है तो दो तरह के इलाज आजकल अवेलेबल हैं, जो कि जल्दी से जल्दी अगर दे दें तो वो बंद आर्टरी जो है वो खुल सकती है।
खुल जाती है, जी।
एक को कहते हैं, एक इलाज जो कि इंजेक्शन के तौर पे दिया जाता है उसको कहते हैं क्लॉट बस्टर मेडिसिन्स।
जी। अच्छा।
जैसे कि वो या तो ड्रिप में दी जाती हैं ग्लूकोज के साथ, या फिर इंजेक्शन लगा के भी बोलस फॉर्म में दी जा सकती हैं, जैसे स्ट्रेप्टोकाइनेज, टीपीए, टेनेक्टिप्लेस, इस तरह के इंजेक्शन अवेलेबल हैं।
हम्म। जी।
आसपास में कहीं भी जहां ऐसी सुविधा हो, इस तरह के इंजेक्शन लग सकते हो, वहां एकदम से पेशेंट को लेके जाना चाहिए, क्योंकि अगर शुरू के दो से चार घंटे में वो नस खुल जाए तो वो हार्ट का एरिया डैमेज होने से बच जाता है, जो कि हार्ट अटैक में अदरवाइज डैमेज हो सकता है।
जी। हम्म। इसीलिए कहते हैं कि जो शुरुआती लम्हात हैं या वो बहुत अहम हैं।
और शुरुआती जो घंटे हैं, दो शुरू शुरुआती एक घंटे को गोल्डन आवर कहा गया है।
जी।
अगर उसमें खोल दिया जाए नस को तो बिल्कुल भी डैमेज नहीं होता और हार्ट बिल्कुल नॉर्मल रह जाता है।
जी।
और जैसे जैसे हम देर करते रहेंगे, अगर अगर सपोज़ 12 घंटे हो गए हैं पूरे, तो उसके बाद कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता।
जी। अच्छा।
और दूसरी तरह का जो ट्रीटमेंट है, ये तो एक हो गया क्लॉट बस्टर्स जो क्लॉट को डिज़ोल्व करने वाली मेडिसिन हैं।
हम्म। जी।
दूसरा मेथड जो और भी ज़्यादा कारगर है, वो है कि एकदम से ऐसी जगह लेके जाया जाए जहाँ पर कैथ लैब है, जहाँ एंजियोग्राफी हो सकती है।
अच्छा। जी।
एंजियोग्राफी करके जो कार्डियोलॉजिस्ट है वो देख लेता है कि कौन सी आर्टरी बंद है और उसमें फिर वो बैलून से उसको खोल के उसमें स्टेंट लगाया जा सकता है।
जी।
इसको प्राइमरी एंजियोप्लास्टी कहते हैं और ये और भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है।
जी।
और अगर लेकिन इसमें भी यही है कि शुरू के ही तीन चार घंटे में हो जाए तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा है।
वो बहुत अहम है। जी।
और जैसे जैसे डिले होता जाएगा, बारह घंटे के बाद यूजुअली, हाँ जी, बारह घंटे के बाद कोई बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता इस प्रोसीजर से भी।
तो नुकसान बढ़ता जाएगा। जी।
तो ये इम्पोर्टेंट है। और इसके बाद कुछ और भी दवाइयाँ दी जाती हैं जिससे कि और क्लॉट ना बने।
जी।
तो वो दवाइयाँ जो इसके बाद डॉक्टर प्रिस्क्राइब करता है वो बिना मिस किए लेनी होती हैं, नहीं स्टेंट में भी फिर क्लॉट बन सकता है।
जी। तो डॉक्टर अजय, आपने ये बताया कि हार्ट अटैक कैसे होता है, ये क्या है और क्या उसकी वजूहात हैं।
जी।
लेकिन यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि हार्ट अटैक तो हो गया, लेकिन अगर उसको होने ही ना दें, कुछ हम ऐसी तदाबीर करें कि हार्ट अटैक ना हो या उसके चांसेस कम हो जाएं।
हम्म। जी। हाँ, आपने बिल्कुल ठीक फरमाया। अगर हार्ट अटैक ना हो तो हार्ट का मसल डैमेज ना हो। इस बीमारी में शुरुआती जो लक्षण हैं वो होते हैं कि जैसे ही कोई तेज़ी से चलेगा या चढ़ाई में चढ़ेगा तो उसको छाती में दर्द होना शुरू हो जाएगा और और जैसे या फिर साथ में सांस भी फूल सकता है।
हम्म। अच्छा।
किसी किसी में दर्द नहीं होता, किसी में केवल सांस ही फूलेगा।
जी। सिर्फ सांस फूलता है।
और अगर रुक जाए उस टाइम वो तो वो ठीक हो जाता है थोड़ी देर में।
अच्छा।
तो ये अगर सिम्टम है, छाती में दर्द होना या भारीपन होना या फिर दबाव महसूस होना जो कि एक्सर्शन से आए और रेस्ट करने से ठीक हो जाए, तो इसको हम लोग एंजाइना कहते हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी।
तो अगर एंजाइना के सिम्टम आ रहे हैं तो एकदम से जाके डॉक्टर को दिखाना चाहिए और अपनी जांचें करवानी चाहिए, जिससे कि पता चल जाएगा कि हमारी जो हार्ट की नसें हैं उनमें कोई ब्लॉकेज तो नहीं है।
जी।
अगर इस तरह का ब्लॉकेज है तो ये बढ़ता जाएगा और अगर उसमें कोई क्लॉट बन गया तो हार्ट अटैक हो जाएगा।
हम्म।
तो अगर इसको और बढ़ने से रोका जा सकता है दवाइयों से जो कि कॉन्टीन्यूसली लेनी होती हैं, और एंजियोग्राफी करके अगर ज़्यादा ब्लॉकेज है तो स्टेंट भी लगाया जा सकता है, जिससे कि फ्यूचर में हार्ट अटैक का रिस्क बहुत कम हो जाएगा।
जी। अच्छा। ये स्टंट जो हम लगाते हैं, एंजाइना की आप बात कर रहे थे, उस तरह के मरीज़ों को, तो ये कितने वक्त तक काम करता है?
जी। देखिए, स्टेंट तो हमेशा के लिए ही काम करते हैं, लेकिन पाँच से दस परसेंट केसेस में जो दवाई वाले स्टेंट हैं उनमें रीब्लॉकेज हो सकती है।
हम्म।
तो रीब्लॉकेज हो जाएगी तो फिर से पेशेंट को छाती में दर्द या भारीपन होना शुरू हो जाएगा, और अगर ऐसा है तो उसे फिर से अपने कार्डियोलॉजिस्ट के पास जाके दिखाना चाहिए।
रीब्लॉकेज हो सकती है। जी। जी। ग़िज़ा की बात यहाँ कर लेते हैं, चूँकि हार्ट अटैक जैसा कि आपने कहा था रिस्क फैक्टर में एक ये भी है कि ओबेसिटी या मोटापा जो है, और उसके पीछे आपने वजूहात ये बताई थी कि खाने पीने का जो हमारा स्टाइल है या जो खुराक है हमारी वो आजकल बिल्कुल तब्दील हो गई है।
जी। जी। जी।
तो किस तरह की ग़िज़ा का इस्तेमाल करना चाहिए और किन ग़िज़ाओं से परहेज़ करना चाहिए?
जी, हमारी डाइट ऐसी होनी चाहिए कि हमारा वज़न ना बढ़े और जो हमारा वज़न है वो नॉर्मल रेंज में रहे।
जी।
अगर हमारा वज़न बढ़ेगा तो शुगर की बीमारी हो सकती है, हाई ब्लड प्रेशर हो सकता है और ये ये सब जो है फिर इनमें हार्ट की बीमारी बहुत बढ़ जाती है अगर ये हो।
जी। जी।
तो डाइट ऐसी होनी चाहिए जो कि जिसमें कि जो तली हुई चीज़ें हैं और ज़्यादा घी वाली चीज़ें हैं वो हमें कम कम लेनी है और साथ में जो फल, सब्जी, सलाद ये हमें ज़्यादा ये ज़्यादा लेने हैं।
जी। हम्म। इनका इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए।
अखरोट और बादाम भी हार्ट के लिए अच्छे माने गए हैं और साथ में जो कार्बोहाइड्रेट हैं जैसे कि रोटी, चावल, ये भी हमें कम मात्रा में लेने चाहिए क्योंकि अगर हम ज़्यादा लेंगे तो जो भी हम एक्स्ट्रा लेंगे वो फैट में तब्दील हो जाएगा और फैट में तब्दील होगा वही फैट जाके नसों में भी डिपॉजिट हो जाएगा।
जी। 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 अच्छा। अच्छा।
तो डाइट में प्रोटीन की मात्रा अच्छी होनी चाहिए, फाइबर की अच्छी होनी चाहिए जो कि फल हाई फाइबर डाइट जो फल और सब्जियों में ज़्यादा होती है और कार्बोहाइड्रेट और फैट कम होने चाहिए।
जी। हाई फाइबर डाइट होनी चाहिए। जी। कम होनी चाहिए।
जी, प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा होनी चाहिए।
बड़ी अच्छी बात आपने बताई ग़िज़ा के हवाले से। और किस तरह की एक्सरसाइज वो मरीज़ कर सकते हैं जो हार्ट अटैक से मुतासिर हुए हैं?
जी।
चाहिए।
जिनको हार्ट अटैक नहीं हुआ एक्सरसाइज तो उनको भी करनी चाहिए।
जी।
कम से कम आधा घंटा रोज़ या तो ब्रिस्क वॉक करनी चाहिए या या फिर अगर दौड़ लगाने में कोई दिक्कत नहीं तो दौड़ लगानी चाहिए, नहीं तो जॉगिंग, नहीं तो ब्रिस्क वॉक करना चाहिए, कम से कम आधा घंटा रोज़ सभी को।
जी। जॉगिंग कर सकते हैं, जी। जी।
और हार्ट हार्ट अटैक के मरीज़ को हम ये एडवाइस करते हैं कि जब पाँच से छः हफ्ते हो जाएं हार्ट अटैक को, उसके बाद में वो भी वॉकिंग वॉकिंग तो पहले ही शुरू करवा देते हैं, लेकिन उसके बाद वो धीरे धीरे वॉकिंग बढ़ा सकता है और वो भी तीस मिनट रोज़ की अगर वॉकिंग करेगा तो हार्ट के मसल को रिजुविनेट होने में भी उससे फ़ायदा मिलता है।
जी। चलना शुरू करें। जी, जी। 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 वो मज़बूत हो सकते हैं दोबारा जो कमज़ोर हो गए।
मजबूत जी।
तो इसमें क्या हार्ट अटैक जिस मरीज़ को आता है और जैसा आपने कहा कि पाँच हफ्ते के बाद क्या वो ब्रिस्क वॉकिंग या तेज़ चहलकदमी कर सकता है?
अगर उसका ठीक ट्रीटमेंट हो गया है, जैसे मैंने आपको बताया तीन से चार घंटे में उसको उसको क्लॉट डिसॉल्व करने की मेडिसिन मिल गई है या फिर उसकी स्टेंटिंग हो गई है उस दौरान में, तो हार्ट का मसल डैमेज नहीं होता।
जी। जी।
तो ऐसे रोगी को हम जल्दी ही चलने के लिए कह देते हैं। लेकिन जो लेट आया है, जिसका हार्ट का मसल डैमेज हो गया है और तो वो अगर ज़्यादा तेज़ चलेगा तो सांस भी फूल सकता है, इसलिए उसको हम फिर धीरे धीरे चलने के लिए कहते हैं और रोज़ हाँ ग्रेजुअली उसकी जो वॉकिंग स्पीड है और डिस्टेंस है उसको बढ़ाया जाता है जितना वो टॉलरेट कर ले।
जी। सांस फूल सकती है। मैं ग्रेजुअली उसको इंक्रीज़ करना है। जी। उसको बढ़ाना है। जी। और हार्ट अटैक के अलावा एक और बहुत बड़ी परेशानी है जो सुनने में आती है, स्ट्रोक, उसके मुतालिक थोड़ा सा हम जानना चाहते हैं अपने सामीन के लिए।
जी। जी, स्ट्रोक स्ट्रोक का और हार्ट अटैक का। हार्ट अटैक एक्चुअली हार्ट की हार्ट की नस को इन्वॉल्व करता है और जो स्ट्रोक जो है वो ब्रेन की नसों को इन्वॉल्व करता है।
ब्लॉक करता है। जी।
तो दोनों का मैकेनिज्म एक ही है।
एक ही है।
जो इसके रिस्क फैक्टर हैं हार्ट अटैक के, वही रिस्क फैक्टर या वही वही वजहें जिनसे जोखिम बढ़ता है वो ब्रेन अटैक की, स्ट्रोक को ब्रेन अटैक भी कहते हैं।
हम्म। जी। जी।
और उसका ट्रीटमेंट भी आजकल ऐसा ही है। अगर आप पहले तीन घंटे में किसी ऐसे हॉस्पिटल में चले गए जहाँ की न्यूरोलॉजिस्ट अवेलेबल है, तो वो क्लॉट डिजॉल्व करने वाली मेडिसिन दे के वो उस क्लॉट को भी डिज़ोल्व कर सकता है और जो ब्रेन स्ट्रोक हुआ है वो सरप्राइजिंगली एकदम से ठीक भी हो सकता है।
जी। जी। और यही वजह है कि लोगों में बेदारी पैदा करने के लिए हर साल 29 सितंबर को हम वर्ल्ड हार्ट डे मनाते हैं, यानी दिल का आलमी दिन मनाया जाता है हर साल 29 सितंबर को।
जी। हार्ट डे मना जी। जी।
और इसकी वजह यही है कि आवाम में जो है बेदारी और वो अवेयर हों कि किस तरह से दिल की बीमारियों से बचा जा सकता है, इसका मकसद यही है।
हाँ जी।
और उस दिन बहुत सारे प्रोग्रामों का इनेकाद किया जाता है जगह जगह पर और ख़ास तौर पे हमारी हुकूमत की जानिब से अस्पतालों के अलावा भी मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोग्राम उस दिन चलाए जाते हैं।
जी। जी।
तो ये बड़ी अच्छी मुहिम है और ये होना भी चाहिए।
जी।
क्या कहना चाहेंगे आप?
जी, मैं ये कहना चाहूँगा कि अ, हम सभी अ, हार्ट की बीमारी ना हो, हार्ट अटैक ना हो, उसके लिए इन 4-5 अ, चीज़ों का ध्यान रखें। एक तो अपना ब्लड शुगर पीरियोडिकली चेक करवाते रहें। अगर डायबिटीज़ है तो हार्ट अटैक का रिस्क बढ़ जाता है, तो इसलिए फिर उसको कंट्रोल करके रखें।
जी। जी।
अपना ब्लड प्रेशर पीरियोडिकली चेक करवाते रहें बीच-बीच में। अगर ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है तो डॉक्टर की सलाह से ब्लड प्रेशर की दवा लें, क्योंकि ब्लड ब्लड प्रेशर बढ़ने से ब्रेन स्ट्रोक भी और हार्ट अटैक भी दोनों का ही रिस्क बढ़ जाता है।
जी।
अगर हमारा वेट ज़्यादा है तो हम अपनी डाइट को मॉडिफाई करें और रोटी और चावल का इंटेक कम लें और फल और सब्जी सलाद ज़्यादा लें, जिससे कि हमारा वेट नॉर्मल रेंज में आ जाए।
जी। कम लें, कम लें, जी।
फिजिकली इनएक्टिव हैं तो फिजिकल एक्टिविटी बढ़ाएं, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया।
जी।
और स्मोकिंग करते हैं तो स्मोकिंग बिल्कुल बंद कर दें। और जैसे अभी आपको बताया प्रॉपर डाइट लें। और मेंटल टेंशन है तो मेंटल टेंशन को कम करने के लिए योगा और मेडिटेशन का सहारा लें।
जी।
मेंटल टेंशन भी आज की भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रीज़न है, बहुत अहम रोल अदा करता है।
बहुत अहम रोल अदा करता है, जी।
तो ये इन सभी चीज़ों का अगर हम ध्यान रखेंगे और ख़ासकर जिसकी फैमिली में हिस्ट्री है हार्ट अटैक की, उनको इन सब चीज़ों का बहुत ही ख्याल रखना चाहिए, जिससे कि फ्यूचर में उनको हार्ट की बीमारी ना हो।
बेशक। जी। ख्याल रखना चाहिए, जी। चूँकि उनके लिए रिस्क जो है वो ज़्यादा बढ़ जाता है।
जी, काफ़ी बढ़ जाता।
हार्ट फेलियर की बात कर लेते हैं थोड़ा सा, चूँकि कई बार देखने में आता है और ये भी केसेस आजकल बहुत इनमें भी इजाफा हो गया और ख़ास तौर पे कोविड नाइन्टीन के बाद अगर हम देखें तो हार्ट फेलियर के केसेस बहुत ज़्यादा सुनने में आते हैं।
जी। जी। हाँ जी।
इसकी क्या ख़ास वजह है?
देखिए, हार्ट फेलियर का मतलब ये है कि जो ब्लड हार्ट में आ रहा है वो हार्ट हमारा हार्ट के मसल्स जो हैं उसको पंप नहीं कर पा रहे हैं, तो उसका भी सबसे बड़ा कारण तो हार्ट अटैक ही है, हार्ट की बीमारी है।
जी। जी।
हार्ट अटैक में अगर हार्ट का मसल डैमेज हो गया तो फ्यूचर में हमें हार्ट फेलियर हो सकता है।
जी। जी।
हार्ट फेलियर में भी सांस फूलेगा और सूजन आ जाएगी। एक तो ये है कारण। दूसरा है हमारे वॉल्व्स की बीमारी होती है जिसको कि रोमेटिक हार्ट डिजीज़ कहते हैं, तो वो उस कारण से।
जी।
तीसरा, जैसे आपने बताया कोविड के बाद हार्ट फेलियर बहुत बढ़ गया है, तो कई वायरल इन्फेक्शंस हैं जो कि हार्ट के मसल को अफेक्ट करती हैं, उसे हम मायोकार्डाइटिस कहते हैं।
जी।
उन्हीं में कोविड वायरस भी है। तो अगर हार्ट के मसल में इन्फेक्शन हो जाए, वायरल इन्फेक्शन, तो उससे भी हार्ट का मसल डैमेज हो जाता है।
अच्छा। जी। जी।
तो जब हार्ट का मसल डैमेज हो जाएगा, वो पूरे ब्लड को पंप नहीं कर पाएगा, तो वही ब्लड लंग्स में और साथ में बाकी की बॉडी में स्वेलिंग आ जाएगी।
जी। जी।
लंग्स में ब्लड इकट्ठा होगा, उससे हमें एकदम से सांस फूल जाएगा।
जी।
इसी को हार्ट फेलियर कहते हैं।
अच्छा, वैसे तो देखिए डॉक्टर साहब ये है कि कोविड नाइन्टीन का जहाँ तक इन्फेक्शन की बात थी, टिस हुआ था जिसे हम निमोनिया कहते हैं, लेकिन दिल पर भी उसका अच्छा खासा असर हुआ।
जी जी जी। हाँ जी, वो अगर कोविड वायरस गले से नीचे फैल जाए, लंग्स में चला जाए, तो वो ब्लड के थ्रू फिर पूरी बॉडी में फैल जाता है और हार्ट को भी इन्वॉल्व कर सकता है।
जी। हम्म। पूरी बॉडी में फैल जाता है। जी।
सीवियर कोविड डिजीज़ में तो हार्ट में काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट काफ़ी लोगों में मिली है।
तो अपने दिल को सेहतमंद रखने के लिए, उसको तंदुरुस्त रखने के लिए क्या करना चाहिए?
जैसे मैंने अभी आपको बताया, हमें रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए, अपना वज़न नहीं बढ़ने देना चाहिए, अपना शुगर, ब्लड प्रेशर ठीक रखना चाहिए, अपना कोलेस्ट्रॉल पीरियोडिकली चेक करवाना चाहिए और एलडीएल कोलेस्ट्रॉल जिसको कि बैड कोलेस्ट्रॉल भी कहते हैं, उस उस पर ख़ास ध्यान देना चाहिए, वो नॉर्मल रेंज में रहे।
जी। जी। अच्छा।
अगर कोलेस्ट्रॉल बढ़ा है तो ऐसी दवाइयाँ मिलती हैं जिनसे कि कोलेस्ट्रॉल को नॉर्मल किया जा सकता है और हार्ट डिजीज़ का रिस्क कम किया जा सकता है।
जी। डॉक्टर की सलाह से वो आप दवाएँ ले सकते हैं।
जी बिल्कुल।
और दिल की बीमारियों से बचने के लिए या एहतियाती तौर पे किस तरह की जांच करानी चाहिए रूटीन के तौर पे हम?
रूटीनली हमें अपना ब्लड प्रेशर चेक करना चाहिए, वेट का रिकॉर्ड रखना चाहिए, शुगर चेक करवाना चाहिए और कोलेस्ट्रॉल चेक करने के लिए लिपिड प्रोफाइल करवाना चाहिए।
जी। जी।
तो हमें यही कहा जाता है कि नो your numbers. Numbers में एक अपना वेट नॉर्मल है कि नहीं है, ब्लड प्रेशर नॉर्मल है कि नहीं है, शुगर नॉर्मल है या नहीं और कोलेस्ट्रॉल, खासकर बैड कोलेस्ट्रॉल।
हम्म। जी। जी। कोलेस्ट्रॉल कितना है? जी।
कोलेस्ट्रॉल दो तरह का होता है, बैड कोलेस्ट्रॉल को एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को बैड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं जो कि हार्ट के लिए हार्मफुल है, और एचडीएल है वो हार्ट अटैक से प्रोटेक्ट करता है।
जी। अच्छा, जी। जी।
तो ये सब टेस्ट हमें पीरियोडिकली करवाते रहना चाहिए और अगर ये ठीक नहीं है रिपोर्ट तो डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए।
कहने का मकसद डॉक्टर अजय आपका ये है कि वक्तन फ़वक्तन हमारी जांच भी ज़रूरी है और ख़ास तौर पे अच्छे सेहतमंद दिल के लिए।
जैसे जी, हम अपनी गाड़ी की तो खूब जांच करवाते हैं, सर्विस करवाते रहते हैं, वैसे ही हमें अपनी भी सर्विस करवानी चाहिए पीरियोडिकली छः छः महीने में या हर साल एक बार हमें ये सब टेस्ट करवाने चाहिए।
जी, सर्विस कराते हैं, जी। जी। अभी कुछ लम्हे पहले आपने डॉक्टर अजय रूमेटिक डिजीज़ की बात की थी।
जी।
हम थोड़ा सा तफसील से जानना चाहते हैं कि आखिर ये रूमेटिक डिजीज़ या बीमारी होती क्या है?
रूमेटिक हार्ट डिजीज़ जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनमें काफ़ी कॉमन है और जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उनमें ये अब नहीं होती।
जी। अच्छा।
एक्चुअली जो बच्चों में बीटा हेमोलिटिक स्ट्रेप्टोकोकाई होते हैं उनकी गले में इन्फेक्शन होती है जिसको कि फेरिंजाइटिस कहते हैं, फेरिंजाइटिस या टॉन्सिलाइटिस।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
तो ये एक ख़ास तरह के स्ट्रेप्टोकोकाई होते हैं जिनको कि बीटा हेमोलिटिक स्ट्रेप्टोकोकाई कहते हैं।
हम्म। जी।
उनसे अगर इन्फेक्शन हो जाए तो जब एंटीबॉडीज़ बनती हैं तो वो एंटीबॉडीज़ हार्ट के और जॉइंट्स के कुछ जो टिश्यूज़ हैं उनके साथ क्रॉस रिएक्ट कर जाती हैं और एक तो जॉइंट पेन्स हो जाएंगी, फीवर होगा बच्चे को और साथ में उसके हार्ट में भी जो हार्ट के वॉल्व्स हैं वो भी इन्वॉल्व हो जाते हैं।
हम्म। जी। अच्छा।
तो उस टाइम तो हम ट्रीटमेंट दे के उसको ठीक कर देते हैं, लेकिन बाद में फिर क्रॉनिक स्टेज में जाके हार्ट के वॉल्व्स डैमेज हो जाते हैं।
हम्म। अच्छा।
तो हार्ट के वॉल्व्स डैमेज होने से क्या होगा कि एक तो लीकेज हो जाएगी वॉल्व में या फिर उसमें ऑब्स्ट्रक्शन आ जाएगी।
हम्म। जी।
तो दोनों ही किस्म की बीमारियां।
मतलब वॉल सिकुड़ भी सकता है।
हाँ जी, सिकुड़ भी सकता है और उसमें ऑब्स्ट्रक्शन भी आ सकती है।
जी। ऑब्स्ट्रक्शन भी हो सकता है।
तो चाहे लीकेज हो चाहे ऑब्स्ट्रक्शन हो, दोनों ही बहुत हार्मफुल हैं हार्ट के लिए, क्योंकि जो खून का दौरा है वो ठीक तरह से नहीं हो पाएगा।
हम्म। जी। तो ऐसी कंडीशन में क्या वॉल्व को तब्दील करना पड़ता है?
हाँ, ऐस, ऐसी कंडीशन में अगर पेशेंट का बहुत ज़्यादा सांस फूले या इस कारण से हार्ट फेलियर भी हो जाता है तो जो सर्जन है, हार्ट के सर्जन, वो वॉल्व को चेंज कर सकते हैं और मेटल के वॉल्व लगा सकते हैं या फिर टिश्यू के वॉल्व लगा सकते हैं।
जी। हम्म। जी। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अजय शर्मा, आपने दिल की मुख्तलिफ़ बीमारियों के मुतालिक बड़ी तफसील से बताया और बहुत आसान अल्फाज में लोगों तक मालूमात पहुँचे। हमारा मकसद भी यही है और आपने कीमती वक्त अपना निकाला, आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए, इसके लिए हम आपके बेहद मशकूर हैं।
जी शुक्रिया।
तो सामीन, ये था आज का हिफ्ज़ान सेहत प्रोग्राम, जिसमें आज हम बात कर रहे थे आज के दौर में बढ़ती हुई दिल की मुख्तलिफ बीमारियां, और इस हवाले से बातचीत करने के लिए हमारे स्टूडियो में मौजूद थे doctor Ajay Sharma, senior cardiologist, doctor Ram Manohar Lohia hospital, New Delhi. आज के प्रोग्राम से अपने मेज़बान नईम को दीजिए इजाज़त। आइंदा प्रोग्राम में एक और मौजू के साथ हम हाजिर होंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।
आप सुन रहे थे प्रोग्राम हिफ्ज़ान सेहत। ये ऑल इंडिया रेडियो की Urdu Service है।